Hello good morning student I hope कि ठीक हो गए बेटा। आज हम क्लास सेवन की स्टडी करने जा रहे हैं। सब्जेक्ट हमारा हिंदी व्याकरण का है और वीडियो नंबर हमारी कौन सी है? वीडियो नंबर फ़र्स्ट वीडियो है, ठीक है? तो स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर हमारा कौन सा है? चैप्टर नंबर हमारा नाइन है। चैप्टर नंबर नाइन का नाम है संज्ञा। क्या है? संज्ञा। हिंदी में इसको संज्ञा बोलते हैं और इंग्लिश में इसको नाउन बोलते हैं, ठीक है स्टूडेंट? तो स्टार्ट करती हूँ मैं chapter number nine. Chapter nine में सबसे मेन और इम्पोर्टेंट चीज़ जो है, पहले सबसे पहले आपको पता होनी चाहिए परिभाषा। जो आपको नाम दे रखा है संज्ञा, उसकी परिभाषा आपको पता होनी चाहिए। मैंने अंडरलाइन कर दी है, एक बार मैं आपको पढ़ के बताती हूँ और ये आपको लर्न होनी चाहिए। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी और भाव का बोध कराने वाले शब्द संज्ञा कहलाते जैसे होली, भारत, शेर आदि। ये किसका बोध कराते हैं? ये संज्ञा का बोध कराते हैं, ठीक है। ये फ़र्स्ट टॉपिक था और फ़र्स्ट टॉपिक था और इसकी जो मेन चीज़ें हैं वो मैं आपको पढ़ के बताती हूँ, ठीक है। इस संसार में प्रत्येक व्यक्ति, स्थान, वस्तु, भाव का कुछ ना कुछ नाम अवश्य होता है। यह नाम ही संज्ञा कहलाता है। किसी भी व्यक्ति का, वस्तु का, ये किसी भी कोई भी चीज़ हो, उसका कुछ ना कुछ का नाम ज़रूर होता है। उसको क्या कहते हैं हम? क्या कहलाते हैं? संज्ञा कहलाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है आपका, सेकंड टॉपिक है संज्ञा के भेद। संज्ञा के भेद भेद आपको पता होने चाहिए कितने होते हैं संज्ञा के भेद। संज्ञा के तीन भेद होते हैं। संज्ञा के निम्नलिखित तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। ये तीन भेद इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होने चाहिए। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि संज्ञा के कितने भेद होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए संज्ञा के कितने भेद होते हैं। तीन भेद होते हैं, जातिवाचक, भाववाचक और व्यक्तिवाचक। ये तीनों भेद आपको पता होने चाहिए। दूसरी बात, आप इन भेदों की क्या पता होनी चाहिए, आपको डेफिनेशन पता होनी चाहिए। व्यक्तिवाचक, जिस संज्ञा शब्द किस, जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान अथवा वस्तु का बोध होता है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। दूसरा है जातिवाचक, जब कोई संज्ञा या <clears throat> जब कोई संज्ञा ए शब्द एक ही प्रकार के सभी प्राणियों, वस्तु आदि का बोध कराता है तो इससे उस प्राणी या वस्तु की पूरी जाति का बोध होता है। ये टॉपिक नंबर टू है जातिवाचक का। थर्ड है आपका भाववाचक, जो संज्ञा शब्द गुण, गुण, कर्म, दशा, अवस्था आदि भाव का बोध कराते हैं उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। तो ये तीनों टॉपिक मैंने आपको बता दिए हैं, ये तीनों भेद है, ये आपको पता होने चाहिए और इनकी डेफिनेशन आपको अच्छे से याद होनी चाहिए, ठीक है स्टूडेंट। मैंने अंडरलाइन कर दिया, ये आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। ये हमारे तीन टॉपिक थे। अब नेक्स्ट टॉपिक जो मैं बताती हूँ वो बताती हूँ आपको। मेन में जो जो चीज़ें है वो मैं आपको बता देती हूँ, वो मैंने आपको बताई थी। अब दूसरा दे रखा, परिभाषा दे रखी है, यहाँ पे भाववाचक परिभाषा दे रखी है, शॉर्ट में दे रखी है, ये आपको अच्छे से लर्न होनी चाहिए, मैंने अंडरलाइन कर दिया है। नीचे आपको और दे रखा है, वो आप खुद से पढ़ोगे, ठीक है।
भाववाचक संज्ञा बनाए, बनाने के लिए बताया गया कैसे बनाए, तो ये दे रखा है भाववाचक संज्ञा निम्नलिखित पांच प्रकार के शब्दों से बनाई जा सकती है। कितने प्रकार, कितने शब्दों से बनाई जा सकती है? पांच प्रकार के शब्दों से बनाई जा सकती है, जैसे जातिवाचक संज्ञा से, सर्वनाम, सरनामों से, विशेषणों से, क्रियाओं से, अव्ययों से। इन सबसे क्या बनाई जा सकती है? भाववाचक संज्ञा बनाई जा सकती है। ठीक है, ये डीपली में दे रखा है, ये आप खुद से रीड करोगे और समझोगे। अगर किसी में प्रॉब्लम होती है तो आप पूछ सकते हो। ठीक है स्टूडेंट, यहाँ पे भी आपको खुद डीपली में दे रखा है, ये आप खुद से पढ़ोगे, ये मैं आपको पूरा पढ़ के नहीं बताऊंगी। ठीक है, पूरी हेडिंग दे रखी है, हेडिंग पढ़ो, फिर नीचे जैसे एग्जाम्पल में दे रखा है वो समझो और लर्न करो। ठीक है, ये आपका कुछ मेन पॉइंट दे रखे हैं, ये आपको अच्छे से याद होने चाहिए। ये ये पॉइंट आपको अच्छे से याद होने चाहिए। अगर किसी में प्रॉब्लम होती है तो आप पूछ सकते हो। क्वेश्चन आंसर मैं खुद करवाऊंगी। खा क्वेश्चन आपका बुक में करना है और, और आपका ग करना है। ये दो क्वेश्चन दे रखे मैंने आपको होमवर्क के लिए, ये आपको अपनी बुक में ही करना है। तो स्टूडेंट आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलते हैं। Okay student.